अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएंगे चिकन की बहुत ही स्पेशल रेसिपी। तो ये रेसिपी जो है बहुत ही आसान और बहुत ही सिंपल है, खाने में बहुत ही टेस्टी है। चिकन की तो सारी रेसिपी बहुत ही अच्छे लगते हैं। तो ये बोनलेस चिकन से हम बना करके तैयार किए हैं। तो यहाँ पे हम लेंगे हाफ़ के जी बोनलेस चिकन। तो इसे हम अच्छे से वाश करके और सारे पानी ड्रेन कर लिए हैं, पानी एक भी नहीं रहना चाहिए। अब हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। तो डालेंगे इसमें एक चमची तीखी वाली लाल मिर्च पाउडर, मिर्ची और नमक अपने अकॉर्डिंग से डाल सकते हैं। उसके बाद हम डालेंगे इसमें एक चमची धनिया पाउडर और इसके बाद हम इसमें डालेंगे एक चमची लहसुन की पाउडर। आप चाहे तो फ्रेश पेस्ट भी यूज कर सकते हैं। अब हम इसमें डालेंगे एक चमची गरम मसाला पाउडर। सारे मसाले जो हम इसमें पाउडर ऐड करेंगे। उसके बाद हम इसमें डालेंगे हाफ चमची मेथी का पाउडर। इस आपके पास मेथी का पाउडर हो तो ज़रूर से ऐड कीजिएगा। वैसे कबाब में मेथी के पाउडर से बहुत ही अच्छे टेस्टी आते हैं। हाफ चमची डालेंगे अदरक का पाउडर और अब हम इसमें डालेंगे एक चमची नमक। नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। उसके बाद हम इसमें डालेंगे थोड़े से फूड कलर, जिससे कि कबाब में बहुत ही अच्छा सा कलर आएगा। दो से चार चमची हम इसमें डालेंगे कॉर्नफ्लोर। अब हम इसमें डालेंगे फेंटे हुए दही, तीन बड़ी चमची डालेंगे। और इस रेसिपी में जो दही बहुत ही ज़रूरी है, दही से ही हमारा चिकन जो है बहुत ही अच्छा सा टेंडर होगा। और दही डालने से कबाब में टेस्ट भी बहुत ही अच्छा सा आ जाता है। तो तीन बड़ी चमची हम इसमें डाल देंगे दही। आप चाहे तो इसमें थोड़ी सी सॉसेस भी ऐड कर सकते हैं। बस इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से करेंगे मिक्स और इसे हम रख देंगे दो घंटे के लिए मैरिनेट होने के लिए। आपके पास समय हो तो आप इसे ओवरनाइट भी मैरिनेट करके रख सकते हैं, बहुत ही अच्छा सा मैरिनेट हो जाएगा। तो यहाँ पर हमारे दो घंटे हो गए हैं। तो इस चिकन को हम स्टिक में बनाने वाले हैं। तो स्टिक को अच्छे से वॉश करके हम लेंगे और इस स्टिक में हम इसे पील करते जाएंगे। आप चाहे तो डायरेक्टली इसे फ्राई कर सकते हैं। तो ये देख सकते हैं चिकन हमारा बहुत ही अच्छे से मैरिनेट हुआ है। तो इस तरीके से पीसेस को उठाते जाएंगे और स्टिक में हम इसे पील कर देंगे। आप चाहे तो इसके पीसेस छोटे भी रख सकते हैं, हम मीडियम साइज़ रखे हैं। तो हम तीन से चार इसमें पीसेस ऐड करेंगे, जिसे फ्राई होने में कोई दिक्कत ना हो। तो इसी तरीके से सारे चिकन के पीसेस को स्टिक में हम पील करके रखते जाएंगे और ये बहुत ही यम्मी तैयार होता है बन करके और इसे बच्चे बड़े सभी बहुत ही पसंद से खाते हैं। वैसे तो चिकन सभी को लगभग पसंद ही आती है। तो इस तरीके से चिकन के पीसेस को हम स्टिक में पील कर दिए हैं। तो यहाँ पे हमारा तेल भी अच्छे से हीट गर्म हो गया है। अब हम इन कबाबों को इस तेल में डालते जाएंगे और कुछ सेकंड्स के लिए तेल को है हीट रखेंगे। उसके बाद गैस का फ्लेम को हम लो कर देंगे, जिससे कि हमारा चिकन जो है अंदर से भी अच्छे से ये पक सके। और एक तरफ से पक जाने के बाद हम इसे टर्न कर लेंगे ताकि दूसरी तरफ से भी अच्छे से पक सके।
और गोल्डन कलर आने तक, अच्छे से क्रिस्प होने तक हम इसे पकने देते हैं। और इन कबाबों को हम बिरयानी के साथ सर्व किए हैं। आप चाहे तो इसे दाल, चावल, पराठे, पूड़ी किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। तो यहाँ पे दूसरी बारी भी हम कबाबों को फ्राई करने लगे हैं और फटाफट से हमारा कबाब बन करके तैयार हो गया है। इसे हम धनिया पत्ती की चटनी के साथ सर्व किए हैं और ये बहुत ही अच्छे लगते हैं धनिया पत्ती की चटनी के साथ। और यहाँ पे हमारा बिरयानी भी बन करके तैयार है। इसकी फुल वीडियो मेरी नेक्स्ट वीडियो में है, आप जा के देख सकते हैं। और यहाँ पर हमारा खाना भी सर्व हो चुका है। बिरयानी है, सैलेड है, रायता है, पापड़ है और हमारी चिकन की कबाब भी बन करके तैयार है। खाइए पीजिए, एंजॉय कीजिए। वीडियो को लाइक, चैनल को।